Hello Friends, आप सभी कैसे हैं? ये बताने के लिए नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें। वैसे उम्मीद करती हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि इस साल यानी 2022 में शारदीय नवरात्र कब शुरू होंगे और कब समाप्त होंगे। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल KHUSBOO All ACTIVITIES को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल KHUSBOO All ACTIVITIES को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। हम सभी को ये जानने की इच्छा ज़रूर होगी कि 2022 में नवरात्रि कब आने वाली हैं और कब माता हमारे घर में आने वाली हैं और कब हम माता की पूजा करें। इस चीज़ का इंतज़ार सभी लोग करते हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को शारदीय नवरात्रि का आरंभ होता है। नवरात्रि के इस समय में नौ दिनों के लिए माँ दुर्गा को अपने घरों में स्थापित किया जाता है। माँ दुर्गा के नाम की अखंड ज्योति रखी जाती है। इस दौरान माँ दुर्गा की विधि विधान से पूजा की जाती है। नवरात्रि के इस पर्व के दौरान नौ दिनों तक माँ दुर्गा के नौ अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है। तो चलिए अब जानते हैं घट स्थापना की विधि क्या है। घट का मतलब होता है मिट्टी का घड़ा। इसे नवरात्र के पहले दिन शुभ मुहूर्त के हिसाब से स्थापित किया जाता है। घट को घर के ईशान कोण में स्थापित करना चाहिए। घट में पहले थोड़ी सी मिट्टी डालें, फिर उसके बाद जौ डालें, उसके बाद फिर पूजन करें। जहाँ पर घट स्थापित करना है उस स्थान को साफ करके वहाँ पर गंगा जल को छिड़क कर उस स्थान को शुद्ध कर लेना चाहिए। अब एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं, फिर दुर्गा माता की तस्वीर या फिर मूर्ति को स्थापित करें। मूर्ति स्थापित करने के बाद एक तांबे के कलश में पानी भरें, उसकी ऊपरी भाग में लाल मौली बांधें। उस कलश में सिक्का, सुपारी, अक्षत, लौंग का जोड़ा, दूर्वा घास डालें। अब कलश के ऊपर आम के पत्ते रखें और नारियल को लाल कपड़े से लपेट कर रखें। कलश के आसपास फल, मिठाई, प्रसाद आदि रख लें। फिर कलश स्थापना पूरी करने के बाद माँ दुर्गा की पूजा करें।
तो चलिए अब जानते हैं इस साल 2022 में नवरात्रि की शुरुआत कब होने वाली है। 2022 में नवरात्रि की शुरुआत 26 सितंबर सोमवार को होगी और नवरात्रि की समाप्ति 5 अक्टूबर बुधवार को होगी। जय माता दी।